तो दोस्तों, आज मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ netflix पर रिलीज हुई एक Real स्टोरी के ऊपर बेस्ड documentary को, जिसका नाम है Our Father. अब इस documentary का जो कॉन्सेप्ट है वो थोड़ा सा different है और यहाँ पर एक कल्ट का भी जिक्र किया गया है, जिसको कल्ट माना जाए ना माना जाए ये तो आप ही डिसाइड कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर इसके अंदर जो कुछ हुआ है वो काफी ज्यादा गलत है। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वाली भी Real स्टोरी काफी पसंद आएगी। Our Father documentary की IMDb रेटिंग है 6.5 स्टार्स आउट ऑफ 10। इसके अलावा मैंने हाल ही में ढेर सारी documentaries को भी कवर किया है जिनको आपने काफी पसंद किया था, तो अगर आपने बाई चांस मिस कर दिया है तो उनको भी जाकर देख लेना। उन सभी वीडियोस का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए अब बिना किसी देरी के चलते हैं सीधा वीडियो की तरफ। मूवी की स्टार्टिंग में हम देखते हैं कि Jacoba, जो कि अपने बारे में ये बताती है कि बचपन से ही वो खुद को अपनी फैमिली से थोड़ा अलग समझती है, क्योंकि उसके हेयर और आई कलर फैमिली के बाकी लोगों से मैच नहीं होते थे और वो अपनी माँ से बार बार पूछती थी कि क्या वो एडॉप्टेड है। और एक दिन उसकी माँ डेबी ने उसको सच बता ही दिया कि Jacoba को कंसीव करने में उसको प्रॉब्लम आ रही थी क्योंकि उसके हस्बैंड में कुछ कमी थी और उन्होंने डॉक्टर डोनाल्ड क्लाइन से कॉन्टैक्ट किया, जिन्होंने donor स्पर्म का यूज किया और उन्होंने बताया कि जो donor वो ढूंढेंगे वो डेबी के हस्बैंड के जैसा ही लगता है, जिसको सुनकर डेबी काफी खुश हो जाती है। और डॉक्टर क्लाइन ने अपना प्रोसीजर किया जिसके चलते डेबी प्रेग्नेंट हो गई और ये चीज आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन कहलाती है। डेबी के प्रेग्नेंट होने के बाद फिर Jacoba का जन्म हुआ, जिससे सब बहुत ही ज्यादा प्यार करते थे और धीरे धीरे Jacoba बड़ी होती गई। Jacoba ये बताती है कि वो हमेशा से चाहती थी कि उसके कोई भाई बहन हो और 1999 के टाइम पर कमर्शियल DNA टेस्टिंग नहीं होती थी। वो आगे ये बोलती है कि उस टाइम मॉम से डॉक्टर क्लाइन ने यह कहा था कि मेडिकल स्टूडेंट के सैंपल्स का वो यूज करने वाले हैं प्रोसीजर के लिए और किसी भी पर्सन का सैंपल तीन बार से ज्यादा यूज नहीं किया जा सकता था। तो Jacoba ये सोचती है कि उसके एक दो भाई बहन तो होने ही चाहिए। अब उसने डॉक्टर क्लाइन से कांटेक्ट किया 1999 के टाइम पर, बट तब उन्होंने ये बताया कि Jacoba की माँ के रिकॉर्ड मिट गए हैं जो कि काफी पुराने थे और कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं मिल सकती। हम एक प्रोमो को देखते हैं 1987 के टाइम पर, जिसमें डॉक्टर क्लाइन और उनके क्लिनिक के बारे में ऐड चल रही थी, जहां पर डॉक्टर क्लाइन इनफर्टिलिटी का इलाज किया करते थे और बहुत अच्छे रिजल्ट्स भी आ रहे थे, जिससे उनके पास ज्यादा से ज्यादा लोग आया करते थे और वो इंडियानापोलिस टाउन में धीरे धीरे फेमस होते जा रहे थे और आज की तारीख में वो एक बहुत ही बड़ी हस्ती बन चुके हैं वहां पर, जिनका बहुत ही मान सम्मान भी है। अब हम देखते हैं जैन शोर को, जो कि 1981 से 1994 तक डॉक्टर क्लाइन के क्लिनिक में नर्स हुआ करती थी, और डॉक्टर रॉबर्ट क्लोवर को, जो कि 1987 से 1991 तक डॉक्टर क्लाइन के साथ काम किया करते थे। अब नर्स जैन और डॉक्टर रॉबर्ट जरूर डॉक्टर क्लाइन के साथ में काम किया करते थे, लेकिन उन लोगों को कुछ खास पता नहीं होता था प्रोसीजर के बारे में और ज्यादातर चीजें डॉक्टर क्लाइन खुद से ही किया करते थे।
जो सैंपल यूज किए जाते थे आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन के लिए वो फ्रेश ही होते थे और जैन हॉस्पिटल से मेडिकल स्टूडेंट्स के सैंपल्स लाने का काम किया करती थी और डॉक्टर रॉबर्ट पेशेंट्स को संभालने, उन्हें प्रोसीजर के बारे में बताने का काम किया करते थे और बाकी जरूरी चीजें डॉक्टर क्लाइन ही किया करते। अब हम ऑडियंस के लिए एक खास चीज ये है कि ये एक Real Documentary है और इसमें नॉर्मल कहानी की तरह अलग अलग एक्ट्स नहीं होंगे। ये कहानी कुछ लोगों के पर्सपेक्टिव से दिखाई जा रही है और Jacoba, जिसको हम मेन लीड बोल सकते हैं, उसके भाई बहन एक एक करके सामने आते जाएंगे कि वो कितने हैं और तीन से ज्यादा कैसे हैं। अब हम देखते हैं दो लेडीज को जो कि अपनी कहानी बताती हैं, जिसमें पहली लेडी लिज वाइट के हस्बैंड में कुछ कमी थी और वो डॉक्टर क्लाइन के पास जाती हैं इसी प्रोसीजर के लिए, क्योंकि वही इस चीज के अंदर एब्सोल्यूट बेस्ट होते हैं और उन्होंने किसी का सैंपल यूज करके उस लेडी को प्रेग्नेंट कर दिया और वो लेडी भी काफी खुश थी इस चीज से। वहीं पर अब एक दूसरी लेडी डायना होती है जो कि ये बताती है कि उसके पति बिल्कुल ठीक थे, लेकिन वो बस बच्चा कंसीव नहीं कर पा रही थी और वो डॉक्टर क्लाइन के पास में जाती है जो कि अपने ही हस्बैंड का सैंपल लेकर गई थी और उसके हस्बैंड के सैंपल को उसके अंदर इंजेक्ट किया गया था, जिससे वो भी प्रेग्नेंट हो गई। अब साल आ जाता है 2014 और अब मार्केट के अंदर कमर्शियल dna testing आ चुकी थी, जिससे लोग अपने dna test करवाकर अपने फैमिली ट्री के बारे में जान सकते थे, खोए हुए रिश्तेदारों के बारे में जान सकते थे। अब Jacoba, जिसको हमेशा से ही अपने भाई बहनों से मिलने में इंटरेस्ट होता है, वो जाती है सीधा इस टेस्टिंग को करवाने के लिए और उसको पता चलता है कि उसके सात भाई बहन और हैं। जी हाँ, यानी कि जहां पर वो dna testing कराने गई थी वहां पर सात लोगों से उसके डीएनए मैच हो रहे थे। पहले तो Jacoba को अपने सिबलिंग्स को ढूंढकर खुशी होती है, लेकिन अगले ही पल वो परेशान हो गई कि अगर एक आदमी का सैंपल तीन बार से ज्यादा यूज नहीं किया जा सकता तो Jacoba के अलावा सात और बच्चे कैसे हैं सेम ही पर्सन के। हम जैन और रॉबर्ट से सुनते हैं कि एक आदमी के सैंपल को तीन बार से ज्यादा ना यूज करने के पीछे एक ही लॉजिक था, क्योंकि अगर एक आदमी का सैंपल ज्यादा बार यूज किया जाएगा तो उसके बच्चे एक इलाके में ढेर सारे हो जाएंगे और फिर इससे सिबलिंग्स के बीच में शादी और रिलेशन जैसी चीज भी हो सकती है, क्योंकि उनको थोड़ी पता होगा कि वो कौन है और उनके father भी कौन है। साथ ही साथ यहाँ पर बीमारियां भी ट्रांसफर हो सकती हैं जो कि जेनेटिक हो सकती हैं। Jacoba परेशान हो गई थी, एक आदमी के एक से ज्यादा बच्चे हैं और ये चीज तो गलत है, इसलिए उसने अपने मिले हुए सिबलिंग से कांटेक्ट करना शुरू किया और investigation शुरू कर दी, जिससे उन्हें उस donor के बारे में पता चल जाए जिसका सैंपल इतनी बार यूज हुआ था। यानी कि यहाँ पर donor को बिल्कुल सीक्रेट रखा गया था कि वो donor था कौन। अब इस investigation में Jacoba donor यानी कि father के डीएनए ट्री को चेक करती है तो वहां पर उसको एक लेडी मिलती है सिल्विया नाम की, और उसने भी अपना dna test करवाया था। क्योंकि ये चीज काफी नई थी तो सारे लोग वहां पर आ गए थे। अब सिल्विया से बात करते हुए Jacoba ने उसकी फैमिली ट्री के बारे में पूछा और सिल्विया ने अपनी फैमिली ट्री के बारे में बताया और नाम सामने आया स्विनफोर्ड का।
जो कि कोई और नहीं बल्कि डॉक्टर क्लाइन की मदर का मेडन नेम था। Jacoba से सिल्विया ने पूछा डॉक्टर क्लाइन के बारे में तो उसने बताया कि डॉक्टर क्लाइन असल में उसके कजन है और ये सुनकर Jacoba के पैरों के नीचे से जमीन खिसक गई, क्योंकि इस चीज का ही उसको डर था। उन लोगों को लगा कहीं डॉक्टर ही तो उनके बायोलॉजिकल father नहीं है और ये चीज सच होती जा रही थी, जिससे कि Jacoba परेशान हो गई और बाकी सब लोग भी शॉक्ड थे कि डॉक्टर क्लाइन ने donor के नाम पर झूठ बोला और उन्होंने अपना ही सैंपल यूज किया और पता नहीं कब तक यूज किया होगा। Jacoba परेशान थी और जो डॉक्टर क्लाइन ने किया वो गलत था, इसलिए Jacoba ने अटॉर्नी जनरल को मेल करके डॉक्टर क्लाइन की कंप्लेंट करी, लेकिन उसका कोई खास रिस्पॉन्स नहीं मिला। उसने अटॉर्नी जनरल के ऑफिस में बहुत सारे कॉल्स किए, लेकिन तब भी उनका कोई भी रिप्लाई नहीं आया। साथ ही साथ उसने ढेर सारे मीडिया हाउसेस से भी संपर्क किया, लेकिन हर जगह से उसको निराशा ही हाथ लगी। अब उसे एंजेला गनोटे के बारे में पता चलता है, जो कि एक बड़े न्यूज चैनल के लिए एंकर थी और एक बड़ी पोस्ट पर भी थी, और उसने एंजेला से कांटेक्ट करके उसे इस केस के बारे में बताया। एंजेला ने जब ये सुना तो उसको भी शौक लगा कि ये सब कैसे हो रहा है, और उसने डॉक्टर क्लाइन से बात करी और सच पूछा तो उसने सीधा मना कर दिया और बोला कि वो father है ही नहीं और एक donor के एक से ज्यादा बच्चे हो ही नहीं सकते। एंजेला उससे बोलती है कि बच्चों के डीएनए रिपोर्ट्स उसके पास में है और क्लाइन अपना dna test दे दे ताकि ये साबित हो जाए कि वो father नहीं है, लेकिन डॉक्टर क्लाइन ने dna test के लिए साफ मना कर दिया। एंजेला ने न्यूज तो चला दी कि एक donor से ढेर सारे बच्चे हुए हैं, लेकिन क्लाइन का नाम वो मेंशन नहीं कर पाई क्योंकि वो बहुत ही बड़ी हस्ती थे। Jacoba को भी कुछ हाथ नहीं लग रहा था और उसके एक सिबलिंग ने क्लाइन की फैमिली से कांटेक्ट किया और Jacoba क्लाइन के बच्चों डग और डोना और वाइफ ऑड्री से भी मिली। डग ने Jacoba को यह बताया कि उसने क्लाइन से बात की है और उसने बायोलॉजिकल father होने से साफ इनकार कर दिया और ये बताया है कि क्लाइन का सैंपल भी यूज होता था, लेकिन सिर्फ तब जब कोई donor अवेलेबल ना हो और उनके दस से ज्यादा बच्चे नहीं हो सकते। लेकिन तभी सामने आ जाती है फोर्टीन सिबलिंग जूली, जो कि एक दिन टीवी पर न्यूज देख रही थी और उसके हस्बैंड ने टीवी पर Jacoba को देखकर बताया कि Jacoba का चेहरा तो जूली से मिलता है और जूली ने अपनी मॉम से बात की और उनकी मॉम है डायना, जिसने अपने हस्बैंड का सैंपल दिया था, तो कोई टेंशन वाली बात तो थी ही नहीं। और ये डायना वही है जिसके बारे में मैंने थोड़ी देर पहले जिक्र किया था। जूली अब नॉर्मल होकर अपना dna test करवाने जाती है ताकि उसका डाउट क्लियर हो जाए, लेकिन शॉकिंगली उनको ये पता चलता है कि उसके father का सैंपल यूज हुआ ही नहीं था, यानी कि जो उसके father हैं वो उसके father है ही नहीं। डायना और जूली को जब ये पता चलता है तब उनकी दुनिया ही उजड़ जाती है और डायना ने अपने हस्बैंड को ये बात बताई तो वो भी दुखी हो गया था, क्योंकि एक दिन में ही सब कुछ बदल गया। क्योंकि यहाँ पर जो सैंपल यूज किया जाना था वो डायना के हस्बैंड का होना था, लेकिन यहाँ पर डॉक्टर क्लाइन ने अपना सैंपल यूज कर लिया था, तो यहाँ पर जूली के father भी डॉक्टर क्लाइन ही थे, यानी कि बायोलॉजिकल father. Jacoba ने अब डग से बात करी और कुछ और सिबलिंग के साथ मिलकर डॉक्टर क्लाइन के साथ में मीटिंग फिक्स करवाई, क्योंकि उन लोगों के बहुत सारे सवाल थे।
अब एक दिन Jacoba और उसके पांच और सिबलिंग डॉक्टर क्लाइन से मिले और जब डॉक्टर क्लाइन वहां पर आए तो वो एकदम नॉर्मल थे, उनके चेहरे पर कोई भी शिकस्त नहीं थी और वो अपने पास एक लाइसेंस्ड गन भी रखा करते थे। वो सब बच्चों के नाम पूछने लगते हैं, सब क्या काम करते हैं ये सब पूछते हैं और एक लिस्ट बनाने लगते हैं जैसे वो सब बच्चों को रैंक कर रहे हों कि कौन सा बच्चा कहां पर पहुंचा है लाइफ में। उसने ज्यादा कुछ बात नहीं करी और इतना ही बताया कि उसने अपना सैंपल सिर्फ इसलिए यूज किया कि उसको ये लगा कि उन मदर्स को बच्चे की बहुत ही ज्यादा जरूरत थी और ज्यादा से ज्यादा पंद्रह बच्चे ही हो सकते हैं, उससे ज्यादा नहीं। लेकिन क्या ये चीज यहां पर रुक जाने वाली थी? तो बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि अब सामने आ जाता है सेवनटीन सिबलिंग जो कि मैट वाइट लिज वाइट का बेटा था। और लिज अपनी कहानी बताती है कि जब वो इलाज के लिए जाती थी और फोर्टीन बार लगभग वो प्रोसीजर चला, तब डॉक्टर क्लाइन किसी और रूम में जाते थे और खुद का ही सैंपल लेते थे। और जब वो प्रोसीजर कर रहे होते थे तब वो उसी फीलिंग में रहते होंगे जो कि सेक्सुअल एक्टिविटी के टाइम पर रहती थी। और ये सोचकर लिज को बहुत दुख होता है कि टेक्निकली उसके साथ में सेक्सुअल असॉल्ट हुआ है। और मैट भी इस चीज से दुखी था कि उसकी मदर की मर्जी के बिना डॉक्टर क्लाइन ने अपना सैंपल यूज कर लिया। अब क्लिनिक पर ज्यादातर टाइम डॉक्टर क्लाइन अकेले ही रहा करते थे और वही हर चीज मैनेज किया करते थे। नर्स जैन और रॉबर्ट ज्यादा अंदर तक किसी चीज में इन्वॉल्व थे ही नहीं और ना ही डॉक्टर क्लाइन ने उनको होने दिया, जिसका रीजन साफ साफ यहाँ पर है। असल में डॉक्टर क्लाइन अपने काम से काम रखते थे और क्या हो रहा है किसी को भी कुछ पता नहीं था। अब डॉक्टर क्लाइन के बारे में हमको एक और चीज पता चलती है कि वो खुद को बहुत ही ज्यादा इंटेलिजेंट और स्मार्ट माना करते थे और अपने आगे वो सबको कम समझते और वो बहुत ही ज्यादा एरोगेंट और गुस्से वाले आदमी थे। अब हम देखते हैं कि एंजेला ने उनसे फिर से बात की, यानी कि डॉक्टर क्लाइन से, तो वो ये बताते हैं कि वो हिपा लॉ के तहत प्रोटेक्टेड हैं और अगर एंजेला और उसके चैनल ने उस पर कोई भी न्यूज कवर करी तो वो उन पर केस कर देगा। क्लाइन ने अब Jacoba को कॉल किया और उसको ये बोला कि वो न्यूज में चीजें बताना बंद कर दे और अगर सब कुछ बाहर आ जाएगा तो क्लाइन की वाइफ को पता चलेगा और उसकी शादी खराब हो सकती है और समाज में उसकी इज्जत है वो भी चली जाएगी। और डॉक्टर क्लाइन Jacoba पर दबाव डालते जा रहे थे इन सब चीजों का, क्योंकि वो चाहते थे कि वो इस मैटर को छोड़ दे और इस बात को भुला दे, लेकिन वो हार मानने वालों में से नहीं थी और वो पीछे भी हटने वाली नहीं थी। Jacoba अब अटॉर्नी जनरल के ऑफिस में फिर से कॉल्स करती है, लेकिन वहां से कोई भी रिप्लाई नहीं आता क्योंकि कोई ऐसा लॉ बना ही नहीं था। उसने अब क्लाइन के बारे में और रिसर्च करना शुरू कर दिया, यानी कि न्यूज आर्टिकल्स ढूंढे, ब्लॉग्स ढूंढे, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस के बारे में पता लगाया जहां पर डॉक्टर क्लाइन जाया करते थे और भी बहुत सारी चीजें। अब सामने आती है अचानक से ही ट्वेंटी सेकेंड सिबलिंग, जी हाँ ट्वेंटी सेकेंड, जिसका नाम होता है हैदर वूक, और उसका भी dna test किया गया था जिससे ये पता चला कि वो अपने father के सैंपल से नहीं पैदा हुई है और वो भी डॉक्टर क्लाइन के ही सैंपल से पैदा हुई थी और अब उसकी भी दुनिया बदल रही थी। Jacoba और जूली ने हैदर से कांटेक्ट किया, लेकिन हैदर बहुत ही ज्यादा परेशान थी और उसने उनसे कुछ वक्त मांगा चीजों को प्रोसेस करने के लिए और कुछ महीनों बाद उसने बात की उन दोनों से। कुछ ही टाइम के बाद में सामने आती है थर्टी थर्ड सिबलिंग लीजा। जी हाँ, असल में लीजा के हस्बैंड जूली की बेटी के टीचर थे और उन दोनों की बेटियां आपस में अच्छी दोस्त भी थीं।
जूली वही है जिसके बारे में मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था। लीजा अपने बारे में बताती है कि उसने अपनी मदर से बात की तो मदर ने यह बताया कि जब भी वो डॉक्टर क्लाइन के पास में जाया करती थी तो उसके हस्बैंड यानी कि लीजा के father साथ में होते थे और वो अपना सैंपल भी दिया करते थे। लीजा ये बोलती है कि उनको हमेशा यही लगता रहा कि उसके father के सैंपल से ही वो पैदा हुई थी, लेकिन अब सच यहाँ पर सामने आ रहा है कि डॉक्टर क्लाइन ने अपने ही सैंपल यूज किए थे। और ये भी हमको पता चलता है कि इंडियानापोलिस थर्टी किलोमीटर में ही फैला हुआ है और टाउन के अंदर ज्यादातर लोग किसी ना किसी तरह से डॉक्टर क्लाइन से ही कनेक्टेड हैं। और अब सभी लोग और सिबलिंग्स अपने बच्चों को नसीहत देते हैं कि डेटिंग वगैरह वो जरा जांच पड़ताल करके ही करें। और उन्हें खुद भी यही लगने लगा था कि जिनके साथ वो लोग आज तक रिलेशनशिप में आए थे कहीं वो उनके सिबलिंग ही ना निकल जाएं, क्योंकि डॉक्टर क्लाइन ने यहाँ पर ढेर सारी चीजें फैला रखी थी। वो कहते हैं ना कि कारोबार काफी फैला हुआ है, बिल्कुल वही वाला हिसाब है यहाँ पर। और सबसे बड़ी बात यह है कि ये एक real केस है, तो सोचो कितना शॉकिंग होगा ये। खैर सभी सिबलिंग्स जो कि आज मिले हैं उन्होंने पहले एक दूसरे को कहीं ना कहीं देखा था, उनसे मिले थे। खैर कुछ ही टाइम के बाद में न्यूज एंकर एंजेला ने डॉक्टर क्लाइन से फिर से कांटेक्ट किया। अब उसने डॉक्टर क्लाइन को यह बताया कि वो अपने चैनल के ऊपर न्यूज को चलाने वाली है, जिससे डॉक्टर क्लाइन का नाम भी वो सबको बता देगी। जिसके बाद में डॉक्टर क्लाइन उसको मिलने के लिए बुलाते हैं। वो डॉक्टर क्लाइन से मिलती है और डॉक्टर उसको ये कहते हैं कि वो न्यूज को ना दिखाए क्योंकि इससे उसकी शादी टूट जाएगी और बदनामी भी होगी। वो चर्च में एल्डर है और उसकी सारी की सारी इमेज और उसका मान सम्मान खत्म हो जाएगा। अब डॉक्टर क्लाइन ने उन बच्चों को भी डराना शुरू कर दिया, लाइक Jacoba की कार के टायर्स के नट्स निकाल दिए, जिससे उसका एक्सीडेंट हो सकता था और वो मर सकती थी। और किसी और बच्चे के सिस्टम को हैक करवाकर अपने नाम के फोल्डर के सारे सबूत और मेल्स डिलीट करवा दिए और बाकी बच्चों को धमकी भरे कॉल्स करवाए। Jacoba अब डॉक्टर क्लाइन के एक किस्से के बारे में जानती है कि 1963 के टाइम पर डॉक्टर क्लाइन ड्राइव कर रहा था और तब अचानक से ही उसकी कार के सामने एक बच्ची आ गई और ऑन द स्पॉट उस बच्ची की डेथ भी हो गई। अब ये एक एक्सीडेंट होता है तो डॉक्टर क्लाइन को सजा तो नहीं होती, लेकिन उस दिन के बाद से उसे गॉड मिल गए और वो डिवोशन में लग गया। अब क्लाइन के यंग एज के टाइम के फॉर्मल कलीग्स मार्क और उसकी वाइफ ये बताते हैं कि उस एक्सीडेंट के बाद में क्लाइन ट्रॉमेटाइज्ड हो गया था और वो बहुत ही ज्यादा रिलीजियस हो गया, चर्च जाने लगा। उसने काफी सारी रिलीजियस किताबें पढ़ी और वो लगातार चर्च जाया करता था और वो ये समझता था कि इससे वो पछतावा कर लेगा और अनजाने में उसने एक जिंदगी ले ली थी तो अब वो नई जिंदगी बनाएगा जो कि उसकी सोच थी। So now we can understand कि ये सारी की सारी सोच और डोनर वाली चीजें कहां से उसके दिमाग में आई थी। हम कुछ लोगों को भी देखते हैं जो कि ये बताते हैं कि क्लाइन ने चर्च में बहुत ही ज्यादा टाइम दिया था तो उसे वहां का एल्डर बना दिया गया और वो बैप्टिज्म्स वगैरह भी करवाया करता था लोगों का। और अब सामने आ जाता है 48 सिबलिंग जेसन। जी हाँ, 48 यानी कि हाफ सेंचुरी होने वाली है। अब यहाँ पर जो क्लाइन की रिलीजियस फेथ वाली चीजें हैं ना वो सारी झूठी हैं, क्योंकि वो लगातार झूठ बोलता आ रहा था। पहले उसने ये बोला कि एक सैंपल एक से ज्यादा बार यूज नहीं हो सकता, फिर तीन, फिर सात, पंद्रह, बीस, पच्चीस और अब पचास होने वाले हैं।
एनीवेज Jacoba जेसन से मिलती है और उसे इस केस के बारे में सब कुछ बताती है और डॉक्टर क्लाइन की कॉल रिकॉर्डिंग सुनवाती है, जिसमें एक में वो ये बोलता है कि तुम्हारी माँ के अंदर भेजने से पहले वो तुम्हें जानता है। और ये लाइन एक रिलीजियस बुक की लाइन है और वो आगे बोलता है कि किसी बच्चे का जन्म गलती से नहीं होता, उसे बनाया जाता है। अब सभी लोगों को ये बात बहुत अजीब लगती है कि डॉक्टर क्लाइन गॉड के नाम पर यह सब कर रहा है और अपने काले कारनामों को गॉड का संकेत बता रहा है। कुछ ही टाइम के बाद में Jacoba को अटर्नी जनरल के ऑफ़िस से एक मेल मिला, जो कि किसी काम का नहीं था, लेकिन Jacoba ढूँढने लगी कि ये मेल किसने भेजा है और उसको एक मेल के अंदर एक अजीब सा वर्ड मिलता है जो कि था क्वीवरफुल और उसने गूगल पर इस वर्ड के बारे में पता लगाया। उसको पता चला कि ये जो वर्ड है ना, ये एक कल्ट है जिसका काम है ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे पैदा करना और इन बच्चों का यूज़ उनके पिता वॉरियर्स की तरह इस्तेमाल करते हैं, जिनको वो गॉड के वॉरियर्स के रूप में आगे भेजते हैं और वो बच्चे बड़ी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन पर कब्जा कर कर गॉड का काम करेंगे और पूरा का पूरा सिविल लॉ बदल डालेंगे। ओके तो स्टार्टिंग में तो ये लग रहा था कि ये डॉक्टर क्लाइन के दिमाग की उपज है, लेकिन यहाँ पर तो ये पूरा का पूरा बद दिमाग कल्ट निकल आया। और शुरुआत में मैं इस documentary को कवर करने नहीं वाला था, लेकिन जब यहाँ पर कल्ट का एंगल मुझे दिखा तो मुझे लगा कि इसको कवर करना चाहिए। अब आगे हमको ये भी पता चलता है कि जिस लाइन को डॉक्टर क्लाइन यूज़ करते हैं कि मैं तुम्हें तुम्हारी माँ में भेजने से पहले तुमको जानता हूँ, उस लाइन का यूज़ ये कल्ट भी करता है और ये उस कल्ट की टैग लाइन है। तो क्या क्लाइन भी इस कल्ट का हिस्सा हो सकता है? अब टाइम बीतता चला गया, लेकिन ये लड़ाई जो Jacoba उसके भाई बहन और एंजेला लड़ रहे थे वो एक जगह पर रुकी हुई थी और वो लोग हार की कगार पर थे। एंजेला मैरियन काउंटी के एक प्रोसिक्यूटर से कांटेक्ट करती है और उसको पूरा केस समझाती है और कुछ ही टाइम के बाद में प्रोसिक्यूटर टिम इस केस के लिए मान जाता है। लेकिन दिक्कत ये थी कि तब कोई ऐसा लॉ था ही नहीं कि क्लाइन के ऊपर सेक्सुअल असॉल्ट का केस बन सके और यहाँ पर कोई भी लॉ ऐसा नहीं था जिसको डॉक्टर क्लाइन ने तोड़ा हो, यानी कि उसको सेक्सुअल ऑफेंस माना जाए, क्योंकि वहाँ पर जो कुछ भी हुआ वो क्लिनिक के अंदर था। उन लेडीज़ जिनके साथ में ये सब हुआ था उनके साथ ज़बरदस्ती नहीं हुई थी, यानी कि कोई फ़िज़िकल चीज़ नहीं थी, लेकिन कंसर्न भी उसका नहीं था कि डॉक्टर क्लाइन अपना सैंपल यूज़ कर सकता है। और सबसे बड़ी दिक्कत ये थी कि ये चीज़ बहुत सालों बाद सामने आई थी। अब ये बात आगे जाती है, लेकिन इसके तहत केस नहीं बन सकता था। लेकिन डॉक्टर क्लाइन से एक गलती हो गई और वो ये थी कि जब उससे अटॉर्नी जनरल की ओर से पेपर्स पहुँचाए गए कि उन्होंने अपना सैंपल यूज़ किया तो उन्होंने उनसे झूठ बोल दिया और ये झूठ बोलना एक बहुत बड़ा ऑफेंस था और इस झूठ के ऊपर ही उन पर केस चलाया गया। क्लाइन से पूछताछ हुई और उन्होंने माना कि उन्होंने गलती करी है, लेकिन यहाँ पर ये जो केस था ना वो स्टेट की तरफ़ से उन पर चलाया गया था, ना कि विक्टिम्स की तरफ़ से। अब डॉक्टर क्लाइन को कोर्ट के अंदर पेश किया जाता है और सारे बच्चे और Jacoba भी वहाँ पर थे, लेकिन वो लोग डॉक्टर क्लाइन से सैंपल यूज़ करने की बात नहीं कर सकते थे क्योंकि वहाँ पर केस वो था ही नहीं। उनके ऊपर तो केस बना था झूठ बोलने का और जस्टिस को रोकने का। अब कोर्ट हियरिंग हुई और डॉक्टर क्लाइन के नाम से ढेर सारे लेटर्स आने लगे चर्च में कि उनके साथ नरमी बरती जाए और उन लेटर्स के अंदर ढेर सारे लेटर्स लॉयर्स के थे। अब Jacoba और सभी बच्चे इस चीज से दुखी थे कि उनके और उनकी मदर के साथ में जो कुछ हुआ उसका इंसाफ उनको नहीं मिल रहा है।
और खुद जज भी यहाँ पर डॉक्टर क्लाइन के लिए इमोशनल हो जाती है और उनको सिर्फ 500 डॉलर्स का जुर्माना होता है। डॉक्टर क्लाइन यहाँ पर आसानी से इस केस से निकल जाते हैं और असल में यहाँ पर उनकी पोजीशन और उनके नाम ने एक बड़े केस को छोटे रूप में तब्दील कर दिया था। धीरे धीरे और भी बच्चे सामने आते गए और सब बच्चों के अंदर कुछ कुछ बीमारियां थीं और ये बीमारियां उनको डॉक्टर क्लाइन से ही मिली थी जो कि जेनेटिक थी। मार्क और शरीन बताते हैं कि क्लाइन के जो डिसऑर्डर्स थे उनसे उनका करियर खराब ना हो, इसलिए उन्होंने ही उनको सही डॉक्टर सजेस्ट किया। अब सामने आ जाती है सिक्सटी फर्स्ट सिबलिंग एलिसन, जो कि मार्क और शरीन की ही बेटी थी। जी हाँ, यानी कि उसने अपने कलीग्स तक को भी नहीं छोड़ा, क्योंकि शरीन ने भी डॉक्टर क्लाइन से ही इलाज करवाया था और डॉक्टर क्लाइन ने अपने खास दोस्तों के साथ भी वही गलत काम किया जो कि सबके साथ में किया था। लेकिन और भी बड़ी दुख की बात एलिसन के लिए ये थी कि वो खुद भी डॉक्टर क्लाइन के पास ट्रीटमेंट के लिए गई थी और वो ये सोचती है कि वो किस कंडीशन में उसका ट्रीटमेंट किया करता था और बायोलॉजिकली वो उसका father था और ये सोचकर उसको घिन आने लगती है। हम मार्क और शरीन को देखते हैं जो कि बहुत ही दुखी थे क्योंकि सबकी तरह उनकी जिंदगियों को भी डॉक्टर क्लाइन ने उजाड़ दिया था। सभी सिबलिंग्स के साथ Jacoba अपनी लड़ाई लड़ रही है और वो काफी टीवी शोज पर जा चुकी हैं। सबके सामने अपनी और अपने भाई बहनों की बात रख चुकी है और धीरे धीरे पूरी दुनिया के सामने वो लोग अपनी कहानी रख रहे हैं और उन्हें उम्मीद है कि किसी दिन उन लोगों को वो इंसाफ मिल जाएगा जो वो लोग डिजर्व करते हैं अपनी माओं के लिए। 2018 में सभी सिबलिंग्स और मदर की लड़ाई एक रंग लाई और अब इंडियानापोलिस में एक लॉ पास हुआ है जिसके तहत डॉक्टर क्लाइन जैसे लोग अपना सैंपल यूज नहीं कर सकते, वो यूज करना इलीगल है, यानी कि कोई भी डॉक्टर खुद का सैंपल यूज नहीं करेगा। लेकिन अभी कोई फेडरल लॉ नहीं बना है। अब इसके बाद में चवालीस और डॉक्टर्स को अपना सैंपल यूज करने का दोषी ठहराया गया है और ऐसे डॉक्टर्स को बनाने का क्रेडिट डॉक्टर क्लाइन को ही जाता है। और आज तक क्लाइन के 94 से ज्यादा बच्चे सामने आ चुके हैं और गिनती अभी भी चालू है। और बूम, इसी के साथ में ये documentary यहाँ पर खत्म हो जाती है। तो दोस्तों ये थी our father documentary की कहानी जो कि हाल ही में netflix पर रिलीज की गई है। आप सोचकर देखो कि दिमाग में ये सब चीजें जब चलती हैं तो सोचकर ही घिन आती है कि इस तरह के डॉक्टर्स भी होते हैं। माना कि उसने हेल्प करी, लेकिन यहाँ पर बताया नहीं गया कि उसने खुद का ही सैंपल यूज किया है। लाइक 20 साल, 25 साल, 30 साल बाद लोगों को पता चल रहा है कि उनके बायोलॉजिकल father तो कोई और ही हैं। चलो एक चीज होती है कि जो donor होता है उसका नाम सीक्रेट रखा जाता है, लेकिन यहाँ पर उन लोगों के लिए और उन माओं के लिए कितनी बड़ी बात होगी कि जिनके खुद के father का सैंपल वहां पर ले जाया गया था यूज करने के लिए, लेकिन इस डॉक्टर ने अपना सैंपल यूज कर लिया जस्ट because वो किसी कल्ट से बिलोंग करता है या फिर वो खुद को सुपीरियर मानता है, यानी कि खुद के जेनेटिक्स को सुपीरियर मानता है। बाकी आप लोग मुझे बताना कि आप इसके बारे में क्या सोचते हो, आपके क्या विचार हैं इसके बारे में। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर देना, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मैं आप सबको मिलता हूं अगली वीडियो के साथ में, तब तक के लिए।